हलो एंड वेलकम गाईज डिवाइन केरो ट्रिपल एट चेक करेंगे करेंगे करेंट इनर्जी ऑफ यौर परसन पार्ट वन होगा यह जर्णल टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होगी जितना आपसे रेजुनेट करें उतना रखेगा जबर्दस्ती अपने आपको सिच्वेशन में फिट इन नहीं कीजेगा ठीक है आप रिलेशन्शिप के जिस भी स्टेज में हैं चेक करते हैं कि करन्ट एनर्जी ऑफ यौर परसन बायों में मेरा नंबर मौझूद है वर्टसप पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं परसनल रीडिंग के लिए और परसनल रीडिंग कभी भी फ्री आफ कॉस नहीं होती है एंड जैन सेकंड इसके यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें ताके मेरी आने वाली वीडियो आपको टाइम से मिल सकें ओके जी करन्ट एनर्जी ऑफ यौर परसन, करन्ट एनर्जी ऑफ यौर परसन सबसे पाली चीज तो मुझे ये नजर आ रहे हैं कि आप दोनों नो कॉंटेक्स सिच्वेशन के अंदर हैं ठीक है और आपके परसन को ऐसा लग रहा है कि आप इस सिच्वेशन से वौक अवे कर गए हैं उनके माइंड में ये चीज चल रही है कि शायद अब आप इस सिच्वेशन पे इस रिलेशन्शिप पे और मजीद काम नहीं करना चाते हैं और उनको उनके माइंड सेट में ऐसा चल रहा है कि उन्हों ने अपनी तरफ से इस रिलेशन्शिप को बचाने की बहुत एफ़र्ट की बट आपने इस कनेक्शन में रहना पसंद नहीं किया ठीक है और ये परसन अपने माइंड की नेगिटिविटी के अंदर मौझूद है कि इन्हें ऐसा लग रहा है कि इन्हें इक्वल गिवन टेक नहीं मिल सका और अभी भी इंटेंशन्शन्स यही है कि मैं किसी तरीके से इस रिष्टे को बचा लूँ और सम टाइम इनको ऐसा लगता है कि ये रिलेशन्शिप डिवाइन की तरफ से प्रोटेक्टेड है ये रिलेशन्शिप मुझे कहीं से कहीं मेरे हाथ से जा नहीं सकता विद दुन ओफ कफकार्ड के यहाँ पर दो सिचविशन नजर आ रही है कि अगर आपकी साइट से घलती है तो ये सौरी अपॉलिजी फील कर रहे हैं बट इनकी हिम्मत नहीं हो रही है कि आप से सौरी अपॉलिजी कर सकें और अगर गलती आपकी साइट से हुई है तो ये वेट कर रहे हैं कि आपकी तरफ से कोई sorry apology इनकी तरफ आए ताके कोई hint मिले, कोई signal मिले जिसके two words ये आगे मजीद इस रिष्टे को extend कर सकें ठीक है यहाँ पर चेक करूँगी soul level पर उनकी क्या feelings हैं आपके लिए please divine peace universe please give me a right predictions for my viewers current energies of your person okay जी देखें, retreat love yourself first attraction the last one is flirt इस relationship को retreat करना चाहरे हैं वो चाहते हैं कि जो कुछ भी हो गया है उसको let go करें और इस दुनिया से disconnect हो के कहीं हम आगे की तरफ बढ़ते हैं आगे की तरफ चलते हैं लेकिन अब इस इस इंसान को ऐसा लग रहा है कि जो value जो attention आप इस person को देते थे अब वो सब कुछ कहीं आपने अपने उपर focus करना शुरू कर दिया हैं अब आपको अपनी self respect की भी कदर हो गई हैं और ये चीज आपके person को आपकी तरफ और मजीद attract कर रही हैं अगर आपको ऐसा लगता है कि no contact situation में ये person अगर मैं इस person को भाव नहीं दे रही हूं आपकी तरफ ना अट्रेक्शन पॉइंट उफ यू से देखूं तो अट्रेक्टेड हैं काफी आपकी तरफ जो आप लोगों ने टाइम गुजारा है जो टाइम आप लोगों का हैपी टाइम होता था जिसमें आप लोग फन फलर्ड करते थे हला गुला करते थे चीजे क्या है क्फिट डिवाइन ऑ फिस उनिवर्स पीस की इए राइट प्रडिक्शन फोर माइव वीउर्स क्रण्ट अनर्जी में मेरे व्यूर्स के परशन के थॉर्ट्स क्या है इंलाइट्मेंट डिस्कवर्и क्यिशन आईससोलेशन देखें अंदर से एक soul से जो voice आना होती है इस इंसान को कहीं ने कहीं वो voice डिस्टरब कर रही है ठीक है यानि कि ये अपनी अंदर की आवाजों से ये इंसान भाग रहा है जबके ये इस relationship को बनाना चाहते थे किरियेट करना चाहते थे लेकिन यहां पर मुझे नजर आ रहा है कि इस वक्त आइसोलेशन पीरियड में है और ये वाले तमाम कार्ट्स में clarify करूंगी कि अगर इनको किस चीज की enlightenment हो रही है और